हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Scholar Elite. जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आज मैं आपको बताऊंगा खेलकूद के अति महत्वपूर्ण प्रश्न का पार्ट टू। पार्ट वन में हमने 25 क्वेश्चन देखे थे, तो ये जो सीरीज मैंने निकाली है ये है टॉप 100 क्वेश्चंस की। कितने? टॉप 100 क्वेश्चंस की ये सीरीज है जिसके अंतर्गत 25 क्वेश्चन हमने देख लिए हैं और आज हम अगेन 50 क्वेश्चन तक देखेंगे, यानी कि 26 से 50 क्वेश्चन तक देखेंगे, अगेन 25 क्वेश्चन। तो ऐसे करके आपके पास चार वीडियोस आएंगे जिसमें 25-25 करके मैं 100 क्वेश्चन, पूरे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं और जिनके पूछे जाने की संभावना है, उन सभी को यहां पर मैं क्लियर कर दूंगा आप लोगों के सामने। बस इन वीडियोस को आपको देखते जाना, एक दो बार आप देखेंगे आपको ये याद हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन यानी कि 26वें नंबर का क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कैनॉन, ठीक है, कैनॉन शब्द किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन सीधे सीधे यह पूछा जा रहा है कि कैनॉन खेल जो है या कैनॉन शब्द एक वर्ड, ये किस खेल से संबंधित है? स्नूकर, बिलियर्ड्स, हॉकी या गोल्फ? तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर है आपका बिलियर्ड्स। कैनॉन शब्द बिलियर्ड्स खेल से संबंधित है। कैनॉन जो है उस स्थिति को कहा जाता है जब खिलाड़ी की गेंद क्यू से लगकर शेष दोनों गेंदों से टकराकर लगती है। कैनॉन की स्थिति में खिलाड़ी को दो अंक प्राप्त होते हैं। तो आने वाले समय में क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि कैनॉन की स्थिति जब पैदा होती है तो खिलाड़ी को कितने अंक दिए जाते हैं? तो खिलाड़ियों को कितने दिए जाते हैं? दो अंक दिए जाते हैं। तो ये आपको यहां पर याद रखना होगा, ठीक है। तो किससे रिलेटेड था ये? ये रिलेटेड था आपका बिलियर्ड्स से रिलेटेड था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 27 नंबर की अगर हम बात करें तो शब्द क्यू का संबंध किस खेल से है? हॉकी, फुटबॉल, बिलियर्ड्स या फिर क्रिकेट? तो अगर हम क्यू की बात करें तो देखिए हॉकी में स्टिक, हॉकी स्टिक होती है उसकी, फुटबॉल में तो फुटबॉल ही होता है और क्रिकेट में बॉल और बैट, स्टंप, गिल्ली, ये सब चीजें होती हैं आपकी। लेकिन बिलियर्ड्स की बात करें तो इसमें जो है आपका क्यू होता है। तो इसका आंसर जाएगा थर्ड, क्यू शब्द बिलियर्ड से, चाइना मैन का शब्द क्रिकेट से है और स्कूप, स्कूप जो है हॉकी से तथा एबी शब्द फुटबॉल से संबंधित है। तो देखिए यहां पर हमने सबके बारे में जान लिया। हॉकी से जो है स्कूप, स्कूप शब्द हॉकी से है, फुटबॉल में एबी, ठीक है, क्रिकेट में चाइना मैन, ठीक है। क्रिकेट के बहुत सारे चाइना मैन, गुगली, ठीक है, ये सब चीजें, यॉर्कर, शॉर्ट पिच, ये सब चीजें मतलब पूछ ली जाती है। गली, ये सब चीजें पूछी जाती है। गली बहुत ज्यादा ही पूछा जाता है क्रिकेट में कि गली किस खेल में यूज होता है, तो गली जो है क्रिकेट में यूज होता है। पॉइंट हो गया, ये सब चीजें पूछी जाती है।
अट्ठाईस नंबर के क्वेश्चन की हम बात करते हैं। खेलों में शब्द स्मैश किससे नहीं जुड़ा हुआ है? नहीं को पढ़ना बहुत जरूरी है। खेलों में शब्द स्मैश किससे नहीं जुड़ा हुआ है? आपका वॉलीबॉल, हॉकी, लॉन टेनिस या बैडमिंटन। तो इसका आंसर जो जाएगा, आंसर जाएगा हॉकी। स्मैश शब्द लॉन टेनिस से, वॉलीबॉल से भी तथा बैडमिंटन, यानी कि वॉलीबॉल, लॉन टेनिस और बैडमिंटन तीनों से स्मैश शब्द जुड़े हुए हैं, तीनों में इसका यूज होता है। लेकिन हॉकी जो है, हॉकी ऐसा गेम है जिसमें स्मैश शब्द का यूज नहीं होता, उसमें सडन that, ठीक है, हॉकी से जुड़ा हुआ एक शब्द कहलाता है। ठीक है, चलिए बात करें अगले क्वेश्चन की। तो ग्रैंड स्लैम किस खेल से संबंधित है? आपका शतरंज से, टेनिस से, बैडमिंटन से या इनमें से कोई नहीं? तो यह है टेनिस एवं ब्रिज दोनों से ग्रैंड स्लैम जो है आपका संबंधित है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो वाला, यानी कि ग्रैंड स्लैम शब्द टेनिस एवं ब्रिज दोनों खेलों से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की बात करें तीस number, double fault. Double fault किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, रग्बी, टेनिस या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर है टेनिस। टेनिस जो है इसमें डबल फॉल्ट टेनिस से संबंधित है। Love, deuce, service, fault, return इत्यादि टेनिस से संबंधित। देखिए love, deuce, service, fault, return, ये सभी और डबल फॉल्ट, ये सभी मिला के अगर हम बात करें तो ये सभी आपके छह चीज टेनिस से रिलेटेड है, लॉन टेनिस से ही ये आपके रिलेटेड है शब्द। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास roll on in. Roll on in शब्द किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट, बैडमिंटन, गोल्फ या हॉकी? तो इसका आंसर जाएगा आपका हॉकी। रोल ऑन इन शब्द हॉकी से संबंधित है। किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। देखिए ये जो क्वेश्चन बता रहा हूं, इन वीडियोस को एक दो बार आप देखोगे, कॉपी में लिखते जाओगे तो इजिली आपको याद होता जाएगा। जॉगिंग संबंधित है किससे? ऊंट दौड़ से, घोड़ा दौड़ से, पैदल चलने से या कुत्ता दौड़ से? तो ये जैसा कि हम हमेशा से जानते हैं घोड़ा दौड़ से ये रिलेटेड है आपका जॉगिंग। तो जो है जॉगिंग है वो घोड़ा दौड़ से संबंधित है। पंटर, स्टैंड, पैडाक, डिच आदि जो है इसी दौड़ से संबंधित है, यानी कि पंटर, पैडल, पैडाक और डिच ये सभी किससे रिलेटेड है? आपके घोड़ा दौड़ से रिलेटेड है। जंप बॉल शब्द का निम्न में से किससे संबंधित है? मतलब जो ये शब्द है जंप बॉल किससे संबंधित है आपके? बेसबॉल, बास्केटबॉल, सॉफ्टबॉल या नेट बॉल। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसका जो आंसर होगा वो जाएगा आपका बास्केटबॉल। जंप बॉल बास्केटबॉल से संबंधित शब्द है, यानी कि जो बास्केटबॉल होता है उसमें गार्ड, ड्रिबल, हेल्ड गोल आदि शब्द जो है ये भी आपके किससे? बास्केटबॉल से, बास्केटबॉल से रिलेटेड है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है।
बंकर, बंकर शब्द नीचे दिए गए किस खेल से संबंधित है? बॉक्सिंग, शूटिंग, कराटे, गोल्फ। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर है गोल्फ। गोल्फ से रिलेटेड है बंकर। तो बंकर जो है गोल्फ कोर्स यानी मैदान का रंगा हुआ क्षेत्र, जो कलर किया हुआ क्षेत्र है उसको कहा जाता है, जो बालू की गहरी परत से ढका होता है, जो बालू की गहरी परत से ढका होता है उसको हम बोलते हैं क्या? बंकर। तो ये गोल्फ से रिलेटेड है। बुल्सआई, बुल्सआई किस खेल से रिलेटेड है? निशानेबाजी से, बैलों की लड़ाई से, लॉन टेनिस से या क्रिकेट से? तो इसके आंसर की बात करें तो निशानेबाजी से। बुल्सआई निशानेबाजी से संबंधित प्रतियोगिता है। इसमें खिलाड़ी एक निश्चित दूरी पर स्थित कागज से बने लक्ष्य को एक निश्चित समय के अंदर पिस्टल से भेदित या शूट किया जाता है। यानी कि बनी सी बात है, बुल्सआई आंख जो है आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो निशानेबाजी से रिलेटेड होगा। तो इसका आंसर क्या जाएगा? निशानेबाजी से। छत्तीसवां, निम्नलिखित में से किस खेल का संबंध नॉकआउट से है? फुटबॉल, क्रिकेट, बास्केटबॉल या बॉक्सिंग? तो इसका आंसर जाएगा बॉक्सिंग। बॉक्सिंग में नॉकआउट राउंड होता है, तो नॉकआउट शब्द मुक्केबाजी से संबंधित है। शब्द चकर, नॉट चक्कर, चकर। तो शब्द चकर किस खेल में प्रयोग किया जाता है? राइफल निशानेबाजी, घुड़सवारी, कुश्ती या पोलो? तो इसके आंसर की अगर हम बात करते हैं तो इसका आंसर है हमारे पास पोलो। पोलो के खेल में छह छह मिनट के चार भाग होते हैं जिन्हें चकर कहा जाता है। यानी कि जो पोलो का गेम होता है उसमें छह छह मिनट के आपको चार भाग दिए जाएंगे और उन जो छह छह मिनट या जो उन जो पीरियड्स होते हैं उन पीरियड को बोला जाता है चकर। तो चकर किससे है? पोलो से। कैसे याद रखोगे? ऐसे जैसे कि आ, पोलो को आप मान लो गोल गोल है, चक्रे जैसा है, ठीक है, तो इसको आप चकर से आप रिलेट कर सकते हो थोड़ा सा, कुछ इस तरीके से। अब बात करें अड़तीसवां शब्द बटरफ्लाई स्ट्रोक, ठीक है, बटरफ्लाई स्ट्रोक की अगर हम बात करें तो ये किससे संबंधित है? कबड्डी, मुक्केबाजी, कुश्ती या तैराकी? तो इसका आंसर जो जाएगा, इसका आंसर जाएगा तैराकी से। तैराकी बटरफ्लाई स्ट्रोक जो है आपका तैराकी से रिलेटेड होता है। Breast stroke, butterfly stroke crawl, free style, relay, front crawl, ठीक है, क्राल स्ट्रोक, फिर उसके बाद फ्रंट क्रॉल स्ट्रोक, ये एक ही है, फॉरवर्ड स्ट्रोक आदि तैराकी से संबंधित है। तो इसमें देखिए दो तीन चीजें, एक फ्री स्टाइल, ठीक है, उसके बाद ये बटरफ्लाई तो है ही important, और एक ये भी मुझे लग रहा है क्योंकि अजीब सा नाम है, फ्रंट कॉल स्ट्रोक, ये भी आपको याद रखना है। तो ये चीजें जो है सभी तैराकी से रिलेटेड है। मेनली जो पूछा जाता है वो बटरफ्लाई ही पूछा जाता है, तो ये तैराकी से है, तो ये आपको याद रखना है। बात करें अगले यानी कि उनतालीसवें नंबर के क्वेश्चन की, ट्वेंटी ट्वेंटी या टी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी या टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक टीम में कुल कितने खिलाड़ी रहते हैं? ग्यारह, तेरह, बीस या उन्नीस? तो इसके आंसर की बात करें तो ग्यारह रहते हैं, प्लेइंग इलेवन खिलाड़ी यानी कि ग्यारह खिलाड़ी रहते हैं।
क्रिकेट के खेल में पॉपिंग क्रीज की माप होती है। पॉपिंग क्रीज की माप क्या होती है? आठ फुट, चार फुट, छह फीट या दो फीट? तो इसका आंसर है आपका चार फीट। क्रिकेट में पॉपिंग क्रीज विकेट तथा जो बल्लेबाज की बल्लेबाजी लाइन के बीच की, जिसको हम बोलते हैं ना क्रीज, जैसे ये आपका विकेट हो गया और ये विकेट है और यहाँ से जो यहाँ तक क्रीज जो रहती है जहाँ इतने दूर में बल्लेबाजी करते हैं, तो इसी चीज को बोला जाता है आपका ये चार फीट का रहता है। पॉपिंग क्रीज के बीच की दूरी को कहा जाता है। इसकी माप चार फुट यानी कि one point two two metre होती है। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो क्रिकेट के गेंद की परिधि, ठीक है, परिधि पूछी जा रही है, जो गेंद है इसकी परिधि यानी कि बाहर से पूरा आपका पूछा जा रहा है, परिधि पूछा जा रहा है, तो कितना होता है? 220 मिलीमीटर, 22.4 से 22.9 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर या 29.5 से 30.5 सेंटीमीटर तक। तो इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर है 22.4 से 22.9 सेंटीमीटर तक। क्रिकेट के नियम पांच के अनुसार क्रिकेट की गेंद का वजन पांच सही एक बटा दो यानी कि ग्यारह बटा दो से तेईस बटा चार, ठीक है, औंस तथा इसकी परिधि आठ यानी कि 22.4 सेंटीमीटर से कम और 9 इंच यानी कि 22.9 सेंटीमीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। तो देखिए ये थोड़े डेटा वाले क्वेश्चन है, जब पेपर ज्यादा टफ बनाया जाता है तो इस टाइप के क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं, तो ये भी हमको देखना पड़ेगा। बात करें अगले क्वेश्चन की कि शतरंज के बोर्ड में कितने खाने होते हैं? छत्तीस, अड़तालीस, चौसठ, बहत्तर। तो जिसने भी शतरंज खेला होगा उसको पता होगा चौसठ खाने होते हैं और सोलह सोलह मोहरों का प्रयोग शतरंज में खेलने में किया जाता है। जिस तरीके से जैसे यहाँ हाथी बैठाते हैं हम, यहाँ भी उनके सामने एक ब्लैक और व्हाइट में खेला जाता है ये गेम। बास्केटबॉल के खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? ग्यारह, नौ, पांच और आठ। एक टीम में पूछा जा रहा है तो एक टीम में होते हैं पांच खिलाड़ी। बास्केटबॉल के खेल में प्रत्येक टीम पांच खिलाड़ियों से बनी होती है। बास्केटबॉल जो होता है या बेसबॉल जो है आपका तथा खो खो में नौ खिलाड़ी होते हैं। खो खो तो हमारे इंडिया में बहुत ही प्रचलित है, मतलब स्कूलों में बचपन में हम बहुत खेलते हैं खो खो, उसमें नौ खिलाड़ी है, ठीक है। और बेसबॉल में भी नौ खिलाड़ी होते हैं, जबकि क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल की बात करें तो उसमें ग्यारह होते हैं, लेकिन रग्बी, जो रग्बी फुटबॉल होता है उसमें कितने पंद्रह खिलाड़ी होते हैं, ये आपको याद रखना है। देखिए क्रिकेट में ग्यारह हो गए, नौ हो गए खो खो और बेसबॉल में, और लेकिन जो ये पंद्रह जो मैं बता रहा हूं ये रग्बी फुटबॉल में होता है। किसमें? रग्बी फुटबॉल में होता है। नेटबॉल हो गया, इन सब में सात होते हैं। वाटर पोलो, वाटर पोलो जो गेम होता है उसमें सेवन होते हैं। इस तरीके से इनको आप याद रख। यहां पर हम बात करते हैं चवालीसवें नंबर के क्वेश्चन की। तो चवालीसवें नंबर का जो क्वेश्चन है हमारा, तो वो क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है कि अंतरराष्ट्रीय, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है? 90 मिनट, 70 मिनट, 60 मिनट या 80 मिनट। चार ऑप्शन है हमारे पास। तो इसके आंसर की अगर हम बात करें तो इसका आंसर होता है 70 मिनट। हॉकी जो है दो टीमों का खेल है, प्रत्येक टीम में 11-11 प्लेयर्स होते हैं और खेल जो है 35-35 मिनट के दो भागों में होता है, यानी कि 35 मिनट का इसमें ब्रेक होता है, 35 मिनट के बाद ब्रेक होता है और फिर 35 मिनट तक गेम चलता है, यानी कि फर्स्ट हाफ 35 मिनट का और सेकंड फिर गेम होगा 35 मिनट का। तो इस तरीके से चलता है हॉकी। तो यानी कि टोटल अवधि 70 मिनट। क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 16 गज हिट पद, ठीक है, 16 गज हिट पद की बात करें तो ये किससे संबंधित है? पोलो, बेसबॉल, बैडमिंटन या हॉकी। तो इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर है आपका हॉकी। 16 गज हिट पद हॉकी से संबंधित है। Penalty corner, penalty stroke, reverse flip आदि शब्द जो है हॉकी से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? ये सभी शब्द जो है हॉकी से ही आपके रिलेटेड है। बात करें 46वें नंबर के क्वेश्चन की तो कबड्डी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? 7, 11, 9 या 5। तो इसके आंसर की बात करें तो कबड्डी की प्रत्येक टीम में कुल 7 खिलाड़ी होते हैं और कबड्डी के मैदान की लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः 12.5 मीटर तथा 10 मीटर रहती है। तो चौड़ाई लंबाई की अगर हम बात करें तो 12.5 मीटर और चौड़ाई 10 मीटर, तो ये 10 और ये 12.5, इस तरीके का आपका उसका मैदान होता है। सैंतालीसवें नंबर के क्वेश्चन की बात करें, बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? 85 फुट, 78 फुट, 44 फुट या 46 फीट। तो जहां पर बैडमिंटन खेला जाता है तो उसकी यहां पर जैसे ये बैडमिंटन है, बीच में नेट लगा होगा, ठीक है, तो वही वो पूछा जा रहा है कि ये जो है टोटल इसकी लेंथ या लंबाई चौड़ाई कितनी होती है, तो वो होती है आपकी 44 फीट। आपकी एक बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई 44 फीट होती है, यानी कि 13.41 मीटर तथा मतलब लंबा होता है, ये 13.41 मीटर लंबा होता है और 20 फीट सॉरी ये 13.4 फीट मतलब 41 मीटर ये टोटल है, यानी कि 44 फीट की बात की जा रही है। और अगर इसकी चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई जो है आपकी कितनी है? 20 फीट, यानी कि 6.1 मीटर ही है यहाँ पर। यानी कि क्वेश्चन यहाँ पर यह बोला गया कि बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई पूछी गई थी उसकी, यानी कि ये वाली लंबाई कितनी है, तो ये लंबाई होती है 44 फीट और चौड़ाई की अगर हम बात करें तो 6.1 मीटर यानी कि 20 फीट की होती है। इस तरीके का ये क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, 48वें नंबर की। तो बैडमिंटन के कॉक, जो बैडमिंटन का होता है चिड़िया जिसको हम अपनी लोकल भाषा में बोलते हैं, तो उसका वजन कितना होता है, तो उसके वजन की बात करें तो उसका वजन होता है आपका 4.74 से 5.51 ग्राम होता है। अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ के मानकों के अनुसार बैडमिंटन के शटल का वजन 1.74 से 5.5 ग्राम के बीच होता है। बैडमिंटन के कोर्ट का आकार वही 13.40 मीटर लंबा और 6.1 मीटर चौड़ा होता है। सिंगल्स खेलने के लिए कोर्ट 5.18 मीटर चौड़ा होता है। ठीक है, इस तरीके से ये होता है। डबल के लिए थोड़ा लंबा होता है, सिंगल के लिए थोड़ा सा छोटा कर दिया जाता है।
49 वाटर पोलो के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ये मैंने बताया है आपको कि सात खिलाड़ी होते हैं, तो वाटर पोलो में सात होते हैं। वाटर पोलो एक जलीय टीम स्पर्धा है, यह एक आयताकार पूल में दो टीमों के बीच खेला जाता है। दोनों टीमों में तेरह तेरह खिलाड़ी होते हैं, जिसमें से छह जो है स्थापन्न खिलाड़ी होते हैं, अर्थात खेल में हर वक्त सात खिलाड़ी होते हैं, जिनमें से एक गोलकीपर तथा छह फील्ड खिलाड़ी होते हैं। लेकिन टोटल की बात करें तो तेरह खिलाड़ी होते हैं, लेकिन खेलते कितने हैं फील्ड पे? सात ही, यानी कि जो वाटर पूल में खेलते हैं वो सेवन ही खेलते हैं टोटल। जैसे कि क्रिकेट में भी पंद्रह होते हैं टोटल, खेलते ग्यारह है, वैसे यहाँ पे तेरह होते हैं टोटल, खेलते सात है। इस तरीके का यहाँ पर बोला जा रहा है, जिसमें से एक जो है गोलकीपर होता है। बात करते हैं पचासवें क्वेश्चन की, यानी कि लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का। वॉलीबॉल टीम के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात, पांच, नौ और छह। तो वॉलीबॉल की अगर बात करें तो उसमें जो है छह खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल एक ओलंपिक खेल है जो दो टीमों के मध्य जाल यानी नेट्स बांधकर खेला जाता है। प्रत्येक टीम तीन छह खिलाड़ी होते हैं, तीन आगे की ओर तथा तीन पीछे की ओर। प्रत्येक टीम में प्रत्येक टीम को बॉल को दूसरी तरफ फेंकने के लिए एक बार में बॉल को तीन बार हिट करने का मौका दिया जाता है। तो जिन्होंने वॉलीबॉल खेला होगा उनको पता होगा इस टाइप का रहता है। यहाँ पे छह खिलाड़ी रहेंगे, यानी कि तीन आगे और तीन यहाँ पर पीछे, या फिर एक को बीच में भी सेंटर में रखते हैं इस तरीके से। तो बॉल को हाथ से मारना होता है, एक बार बॉल उछली तो उसको अगर यहीं रह गई तो नीचे जमीन पे गिरे बिना दूसरे हिट या तीसरे हिट तक उस साइड पहुंचाना है, और उधर से भी यही चलेगा, जिसका पॉइंट बनता है इसमें पॉइंट होते जाएंगे आपके। इस तरीके से यह गेम खेला जाता है, ठीक है। तो यहां पर यह क्वेश्चन समाप्त होते हैं। पार्ट टू था, जल्द ही इसका पार्ट थ्री आप लोगों के सामने कल आ जाएगा, जिसके अंतर्गत अगेन फिर हम पचहत्तर तक क्वेश्चन देखेंगे और परसों चौथा पार्ट आ जाएगा। तो जल्द ही चारों पार्ट आ जाएंगे, तो आप इनको देखते रहिए। पूरे अच्छे क्वेश्चन है, लेवल इनका बहुत अच्छा है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। तो ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, Share कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको बांटिए और हमारा Facebook को भी लाइक कीजिए, Twitter और इंस्टाग्राम पर भी Scholar Elite को फॉलो कीजिए। और यहाँ पर आप Scholar Elite देख सकते हैं, ये वेबसाइट है W W W dot scholar elite dot co dot in, इसको भी लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को देखिए। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।